हमने नाइन तक चैप्टर हाफ़ ईयरली एग्ज़ाम में कंप्लीट कर लिए हैं, पता है सबको। आज हम हिंदी वाणी का चैप्टर नंबर टेन निकालेंगे, जिसका नाम है प्रकृति का संदेश। Page number forty five. Shivam mic mute करो। पेज नंबर फोर्टी फाइव, प्रकृति का संदेश, कि प्रकृति हमें क्या संदेश देती है उसके बारे में इस चैप्टर में बताया गया है। बहुत ही विस्तार पूर्वक ये चैप्टर हमने पहले भी पढ़ा था। और ये जो कविता है एक छोटी सी, वो हमारे कवि सोहन लाल द्विवेदी ने लिखी है, जो बहुत ही अच्छी कविता इन्होंने लिखी है और इस कविता के माध्यम से हमें बहुत अच्छा संदेश दिया है कि प्रकृति हमें क्या संदेश देना चाहती है अपने माध्यम से। अपना जो इसका है, प्रकृति में जो भी वस्तुएँ हैं, पेड़ पौधे हैं, पर्वत हैं, नदियाँ हैं, ये हमें क्या संदेश देना चाहती है। इन वस्तु मतलब ये जो चीजें हैं, इन ये जो वस्तुएँ हैं, इनसे हमें धैर्य, साहस, कर्तव्य, सेवा भावना, उन्नति का भाव मिलता है और हमें प्रकृति से कुछ ना कुछ सीखना अवश्य चाहिए। जब प्रकृति हमें इतना अच्छा संदेश दे रही है तो हम भी समाज के लिए, परिवार के लिए, सबके लिए कुछ ना कुछ करें। तो हमारा पाठ है प्रकृति का संदेश। पहले हम इसका, इस कविता को पढ़ेंगे और फिर इसका सारांश बताऊँगी मैं। पर्वत कहता शीश उठाकर तुम भी ऊँचे बन जाओ, सागर कहता लहरा कर मन में गहराई लाओ। समझ रहे हो क्या कहती है, उठ उठ कर, उठ उठ गिर गिर तरल तरंग, भर लो भर लो अपने मन में मीठी मीठी मृदुल उमंग। पृथ्वी कहती धैर्य न छोड़ो, कितनी ही हो सिर पर कितना ही हो सिर पर भार, नभ कहता है फैलो इतना, ढलो तुम ढक लो तुम सारा संसार। तो ये हमारी छोटी सी कविता है और इसमें जो हमारे कवि हैं सोहन लाल जी, इन्होंने बहुत ही अच्छा हमें प्रकृति के माध्यम से संदेश दिया है। जैसे इस पाठ के यहाँ पे शब्दार्थ मैंने दिए हैं। पहला है शीश। शीश किसे कहते हैं? सिर को। गहराई, गहरापन, उमंग, उत्साह, धैर्य, सब्र या धीरज। धैर्य किसको कहते हैं? धीरज को। भार यानी बोझ, नभ, आकाश, तरल, अस्थिर या बहने वाला पदार्थ जो तरल, सरलता से बह जाता है, इसे हम तरल पदार्थ के रूप में इसमें कहते हैं। तो बहुत ही अच्छी हमारी ये कविता है और आप लोगों को भी इस कविता से सीख लेनी चाहिए कि प्रकृति जब हमारे लिए इतना सब कुछ कर रही है तो हमें भी लोगों की भलाई के लिए बहुत कुछ करना चाहिए। और प्रकृति के माध्यम से प्रकृति हमें बहुत सी चीजें ऐसी देती हैं जिसका हमें पता भी नहीं चलता है, पर हम बदले में उनको कुछ भी नहीं दे पाते हैं। निस्वार्थ भावना से वो हमारी मदद करती है, हमें देती है, पर हमें भी उनके जैसा ही बनना है। तो पहला पैराग्राफ है, पर्वत कहता शीश उठाकर तुम भी ऊंचे बन जाओ। कि जो पर्वत है वो अपने माध्यम से हमें ये कहना चाह रहा है कि जैसे मैं सिर उठा के सिर उठा के ऊंचा बना रहता हूं, वैसे भी, वैसे ही तुम भी अपना शीश ऐसा काम करो जो तुम्हारा सिर ऊंचा, गर्व से ऊंचा रहे, तुम्हारे पेरेंट्स का रहे। तो इस तरह से तुम्हें अपने ऐसे अच्छे अच्छे काम करने चाहिए जिससे सभी का सिर गौरव से ऊपर उठे। तो पर्वत ने हमें क्या शिक्षा दी है कि हमें सिर उठाकर, पर्वत कहता शीश, शीश उठाकर तुम भी ऊंचे बन जाओ। कि जैसे मैं ऊंचा रहता हूं, जरूरी नहीं है कि मैं लंबाई में या ऐसे ऊंचा हूं, पर मेरे में ऐसे गुण हैं जो मैं गर्व से सबका सिर ऊंचा कर देता हूं। तो तुम भी ऐसे अच्छे कार्य करो जिससे सभी का सिर ऊंचा हो जाए और गौरवमयी हो जाए। सागर कहता लहरा कर मन में गहराई लाओ। सागर जो समुद्र है, सागर है, वो क्या कह रहा है कि लहरा कर, जो इसकी लहरें हैं, ऐसी बहुत गहरी लहरें होती हैं सागर की समुद्र में, तो मन में गहराई, गहराई लाओ, यानी मन में गंभीरता लाओ, गहराई लाओ कि मन के अंदर इतना, मतलब कि तुम्हें सोचना चाहिए कि जो छोटी सी भी बात है उसको बहुत अच्छे से समझना चाहिए, यानी उसका मतलब ही गहराई है कि हम उस बात को समझ सके कि इस बात में क्या चीज है। सागर कहता लहरा कर मन में गहराई लाओ, कि सागर कहता है कि जैसे मेरी लहरें हैं, मेरे अंदर मैंने बहुत सी चीजें छुपा रखी है गंभीरता से, और मैं वैसे ही तुम बनो कि कई सी चीजें छुपा कर और उसको गहराई से चिंतन करके सही बात का सही जवाब दो। फिर नेक्स्ट पैराग्राफ है, समझ रहे हो क्या कहती है उठ उठ कर, उठ उठ गिर गिर तरल तरंग। कि क्या तुम, ये पैराग्राफ भी सागर पे ही है कि सागर कह रहा है कि जैसे मेरे ये जो तरंगे हैं, जो लहरें हैं, ये कभी उठती हैं, कभी नीचे आती हैं, तो इस चीज को क्या तुम समझ रहे हो कि इसका क्या कारण है? कभी उठती हैं, कभी नीचे आती हैं। भर लो भर लो अपने मन में मीठी मीठी मृदुल तरंग, कि अपने मन में तुम ऐसी जो मीठी तरंग है, मृदुल मतलब कोमल और उमंग मतलब उत्साह, कि अपने मन में तुम ऐसा उत्साह भर लो मीठा जो सबको प्रिय लगे, अच्छा बोलो जो सबको अच्छा लगे, सबके हित में हो, किसी को कटु वचन मत बोलो, बहुत अच्छे से व्यवहार करो। कि मेरी लहरें ये सिखाती है, कभी ऊपर जाती है और कभी नीचे आ जाती है शांत होकर, तो तुम्हें भी इससे शिक्षा लेनी है कि अपने मन में प्यार, मिठास और किसी के प्रति द्वेष, वैर भावना ये ना रखो और सबके प्रति अच्छा व्यवहार करो, प्यार से बोलो, मीठा बोलो और अपने मन में सबके प्रति प्रति प्रेम की भावना रखो। फिर है हमारा लास्ट पैराग्राफ जिसमें कवि कहता है, पृथ्वी कह, कहती धैर्य ना छोड़ो, कि जो हमारी पृथ्वी है वो कह रही है कि धैर्य को मत छोड़ो, कितना ही हो सिर पर भार, कि आपके सिर पर कितना भी बोझ हो, भार मतलब बोझ, कि तुम्हारे सिर पर कितना भी भार हो, कितना भी ऐसे तुम्हें बर्डन लगे कि हम ये काम कैसे करेंगे, क्या करेंगे, तो उसको बोझ ना समझ के उसको रिलैक्स फील करके उस काम को करो। तो पृथ्वी हमें क्या सिखाती है? धैर्य रखना। पृथ्वी क्या सिखाती है? धैर्य रखना, कि हमारे सिर पर जैसे पृथ्वी है वो हमारे पूरे संसार को अपने ऊपर धारण करे हुए है, पूरी धरती का बोझ उसने उठा रखा है, फिर भी वो उफ तक नहीं करती, वो कभी ये नहीं कहती कि मुझे दर्द हो रहा है या इतना भार क्यों रख रखा है। तो वैसे ही तुम्हें बिना उफ किए धैर्य से, धीरज से कभी भी कोई काम का बर्डन ना लेके उसको आराम से करना है, संतुष्ट मन से, शांत मन से उसको सोचना है कि हमें ये क्या करना है। अगर उस चीज को तुम बोझ ले लोगे, जैसे आपकी पढ़ाई है, अगर आप उस पे ही बोझ ले लोगे कि हम कैसे पढ़ेंगे, इतना सिलेबस है, ये तो इतनी बड़ी बुक है, इसमें इतने चैप्टर हैं, अगर आप मन लगा के पढ़ोगे और आपने ये समझ लिया धीरज से कि हाँ हम धीरे धीरे ये सब क्लियर कर लेंगे, पढ़ लेंगे, तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको और सारा काम आसानी से हो जाएगा और सर पे बर्डन भी नहीं आएगा और शांत रहेगा आपका मन भी। फिर नभ कहता फैलो इतना, ढकलो तुम सारा संसार। नभ किसके लिए कहा गया है? आकाश के लिए, आसमान के लिए। नभ आसमान को, आकाश को कहते हैं कि आसमान ये कह रहा है, हमें ये संदेश दे रहा है कि तुम इतना फैल जाओ, इतना विशाल हो जाओ कि तुम अपने मन से, अपने चरित्र से पूरे संसार को ढक लो। जैसे आसमान ने पूरी दुनिया को, पूरी पृथ्वी को कवर कर रखा है, आसमान कौन है? एक ही है, पर उसने अपने जो उसमें पावर है उससे पूरे संसार को ढक लिया है। तो कवि यही संदेश देना चाह रहे हैं आकाश के माध्यम से कि जैसे आकाश ने सारा संसार ढक लिया है, वैसे ही तुम बन जाओ। त्याग, प्यार, आदर, सम्मान सबके प्रति रखो और किसी को गलत बात मत बोलो। तो पर्वत से हमें गौरव सीखना चाहिए। उससे हमें क्या प्रेरणा मिलती है कि हमें ऐसे कार्य करने चाहिए जिससे हमारा सिर नीचे ना झुके, हमारे पेरेंट्स को शर्मिंदा ना होना पड़े, हम उनका सिर गौरव से ऊपर कर सकें, गर्व से ऊपर कर सकें। और जो सागर है वो हमें शिक्षा दे रहे हैं कि जो जैसे सागर के अंदर बहुत गहराई है, हम सोचते हैं कि बस खाली इतना ही पानी है, पर जब कोई आदमी उसके अंदर डूबता है या कोई चीज डूबती है तो पता नहीं चलता कि उसका और छोर कहाँ पर है, उसका पता ही नहीं चलता कि उसका किनारा कहाँ है, कितना गहरा है, यानी सागर बहुत गहरा है। वैसे ही हमें अपने मन को रखना चाहिए। फिर है पृथ्वी हमें क्या सिखाती है? धैर्य रखना। तो जैसे पृथ्वी बिना किसी काम को बोझ समझे धैर्य रखती है, वैसे ही हमें हर कार्य के लिए धैर्य रखना चाहिए, उतावलापन नहीं करना चाहिए और किसी चीज के लिए जोश में नहीं आना चाहिए, क्योंकि जब हम धैर्य रखेंगे तो हमारे सभी काम पूरे होंगे और अच्छे से होंगे। और जो आसमान है उनसे हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें त्याग करके प्यार से सभी को एक जगह पर रखना चाहिए कि नभ कहता फैलो इतना, कि तुम इतने फैल जाओ, लोगों के दिलों में इतने फैल जाओ कि वो तुमसे प्यार करने लगे और तुम्हारे प्रति आदर सम्मान की भावना रखे। तो बहुत ही सुंदर कविता हमारे सोहनलाल द्विवेदी जी ने ये बताई है। इसके शब्दार्थ हमने कर लिए हैं, सभी बच्चों को समझ में आई होगी? आई है नहीं आई बेटा? ये कविता समझ में आई कि नहीं आई?
आई है मैडम।
अगर कोई चीज नहीं समझ में आ रही है तो पूछ सकते हो।
मैम आ गई।
हेलो, हाँ बेटा
आ रही है मैडम।
शिवम क्या बोल रहे हो?
आ रही है मैम।
आ रही है? कोई प्रॉब्लम?
No ma'am.
वैसे ये चैप्टर हमने सेकेंड बार पढ़ा है और बहुत ही अच्छी हमारी कविता है।
No ma'am.
कवि ने कवि, कविता के माध्यम से बहुत ही अच्छी चीज हमें सिखाई है कि प्रकृति हमें क्या-क्या देती है, पर बदले में हम उसको कुछ भी नहीं देते और उन्होंने हमारा बहुत भला किया है अभी तक और करती रहेगी। तो प्रकृति से हमें शिक्षा लेनी चाहिए। किसी भी आदमी के अंदर, किसी बच्चे के अंदर या प्रकृति के अंदर बहुत सी अच्छी खूबियां हैं जिन्हें हमें ग्रहण करना चाहिए। गंदी आदतें नहीं सीखनी चाहिए, जिसमें जो भी खूबी है या अच्छी आदत है उसको हमें ग्रहण करना चाहिए और अपने जीवन में उतारना चाहिए, जिससे हमारा जीवन सफल हो, अच्छा हो। अब ये इस चैप्टर के शब्दार्थ हैं, ये आपको नोटबुक में करने हैं और मैं पिक भी सेंड कर दूंगी। अब इसका बुक वर्क है। पहला है सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाओ। माइक म्यूट करो बेटा, किसका ऑन है? शिवम, माइक म्यूट करो। तो इसमें पहला प्रश्न है हमारा, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाओ। पहला प्रश्न है इसमें, धैर्य ना छोड़ने का संदेश देता है सागर, पृथ्वी या पर्वत? पृथ्वी। क्या में धैर्य ना छोड़ने का संदेश देता है हमें पृथ्वी। जहां पे पृथ्वी लिखा है वहां पे राइट का निशान लगाओ कि पृथ्वी से हमें धैर्य ना छोड़ने की शिक्षा मिलती है या संदेश मिलता है। पृथ्वी का समानार्थी शब्द है भारी, मृदुल, अचला। अचला इसका समानार्थी शब्द है, यानी पर्यायवाची, समान अर्थ वाला। समानार्थी मतलब समान अर्थ वाला शब्द है अचला। इस पे राइट का निशान लगाओगे। फिर है नंबर तीन, तीन निम्न में शुद्ध शब्द है धैर्य। धैर्य को कैसे लिखते हैं हम? जो हम शुद्ध तरीके से लिखते हैं वो है धैर्य ऐसे। तो इस पे हम राइट का निशान लगाएंगे। इसमें नंबर दो का है जो धैर्य है। फिर है कविता की पंक्तियां पूरी करो। प्रश्न क्या है? कविता की पंक्तियां पूरी करो। पहला है पृथ्वी कहती डैश डैश सिर पर भार, नभ कहता डैश डैश संसार। तो इसको हमें पूरा करना है।
पृथ्वी कहती, ये आपकी कविता में ही है, पेज नंबर 45 पर जो हमारी कविता है उसी में से ये पंक्तियाँ ली गई है कि पृथ्वी हमें क्या कहती है। पृथ्वी कहती धैर्य ना छोड़ो। पहली लाइन में आएगा धैर्य ना छोड़ो। फिर कितना ही हो सिर पर भार, कितना ही हो, नेक्स्ट लाइन में आएगा कितना ही हो। फिर आगे का लिखा है सिर पर भार। फिर है नेक्स्ट नभ कहता है, नभ कहता है फैलो इतना, यानी इतना फैल जाओ, फैलो इतना, ढक लो तुम सारा संसार। तो इसमें हम लिखेंगे ढक लो तुम, ढक लो तुम सारा संसार लिखा है इसलिए हम सारा तक ही लिखेंगे। तो ये हमारी पहली कविता की पंक्ति पूरी हो गई है। अब है नेक्स्ट,
Side please ma'am.
क्या बोल रहे हो बेटा,
Side please ma'am.
दिख रहा है क्या आप?
Yes ma'am.
हाँ, वैसे मैं फोटो तुम्हें भेज दूँगी। फिर है नेक्स्ट नंबर दो, डैश शीश उठाकर पर्वत कहता। पर्वत क्या कहता है? शीश उठाकर। पर्वत कहता शीश उठाकर तुम भी ऊँचे बन जाओ, तुम भी, सॉरी तुम भी तो लिखा है ऊँचे बन जाओ, क्या आएगा? ऊँचे बन जाओ। फिर है नेक्स्ट, सागर कहता लहराकर, सागर कहता है लहराकर, है है तक लिखेंगे। मन में मन में गहराई लिखा है, गहराई के बाद में आएगा लाओ, मन में गहराई लाओ। तो हमारा प्रश्न ख पूरा हो गया है। किसी को कोई प्रॉब्लम आ रही है? नहीं? फिर है प्रश्न प्रश्न नंबर ग।
नो मैम।
प्रश्न ग में है, नीचे लिखी पंक्तियों का भावार्थ लिखो। ये जो पंक्तियाँ हमारे सामने दी गई हैं, इसका हमें भावार्थ लिखना है, यानी इसका अर्थ लिखना है। इस कविता की जो पंक्तियाँ दी गई है, जो ब्लैंक लाइन है, वहाँ पे आपको लिखना है। तो पर्वत कहता शीश उठाकर तुम भी ऊँचे बन जाओ, सागर कहता लहरा कर मन में गहराई लाओ। इसका हमें अर्थ लिखना है, इससे हमें इसका मतलब क्या है, यानी भावार्थ, यानी इसका भाव क्या है, वो हमें लिखना है। प्रश्न गए, पर्वत सिर उठाकर कहता है कि तुम सब मेरे समान ऊँचे बनो, कि जैसे मैं ऊँचा हूँ वैसे ही तुम्हें ऊँचा बनना है। समुद्र या सागर लहराकर कहता है, कहता है कि मन के अंदर, मन के अंदर
मैम ये एक लाइन में आएगा नहीं।
नहीं लाइन, एक लाइन में नहीं लिखना है, जितनी लाइनें दी हुई है उसमें आपको लिखना है। ज़रूरी नहीं है मेरा यहाँ कंप्लीट हो रहा है तो आपको यही कंप्लीट करना है। छोटा छोटा करके आप इस लाइन को कंप्लीट कर लेना और नीचे जो स्पेस दिया गया है वहाँ पे लिख सकते हो।
मन के अंदर गहराई लाओ। इसका भाव यह है कि है कि पर्वत और समुद्र मनुष्य को महान और गंभीर होने की प्रेरणा देता है। महान और गंभीर। ठीक है, कंप्लीट हो गया ये आपका प्रश्न गै का उत्तर। ये जो भावार्थ है इन पंक्तियों पंक्तियों का, ये कंप्लीट हो गया है। अगर किसी को लिखना है तो लिख सकते हैं। आज हम प्रश्न गै तक ही करेंगे। प्रश्न घ, अंग और ये जो व्याकरण बोध है ये हम कल की क्लास में करेंगे बच्चों। इसमें आपको समझ में आ गया होगा, सब चीज समझ में आ गई?
Yes ma'am. Yes ma'am.
लिख रहे हो क्या आप?
Yes ma'am.
फटाफट लिखो बेटा। अगर कोई चीज नहीं समझ में आ रही है तो पूछ सकते हो आप। और ये कविता भी आपको पढ़ के देखनी है, समझनी है। एग्जाम में भी आ सकता है इसका पैराग्राफ कोई भी है, कोई जरूरी नहीं है कि आप में ये जो दो पंक्तियां दी गई थी कविता की यही आए, दूसरी भी आ सकती है। तो इस चैप्टर को पढ़ के देखना है।
I done ma'am.
अगर कोई चीज नहीं समझ में आए तो आप कल की क्लास में मुझे पूछ सकते हो। ओके?
क्लास ओवर करें क्या बेटा?
मैम नोटबुक में करना है क्या?
ये बुक में करना है बेटा। जो शब्दार्थ है वो नोटबुक में करने हैं।
मैम कल कल क्लास लगेगी क्या?
हाँ कल क्लास होगी। क्लास ओवर करें? इसी टाइम पे जो आपको टाइम टेबल दिया गया है उसी टाइम टेबल के अकॉर्डिंग होगी।
मैम कल मेरा बर्थडे है।
ओके बेटा। Happy birthday in advance. Class over करें?
Yes ma'am.
ओके बेटा।